हेलो प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ करोड़पति बनने के साथ ऐसे हिडन सीक्रेट फैक्ट्स जो मैंने लिए हैं the richest man of Babylon की बुक से। अगर आप बुक को पढ़ना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, क्या कभी आपने सुना है पेड़ में टंगा आम नीचे गिरने की बजाय ऊपर की तरफ गया? जी सही कहा, आपने कभी भी ऐसा नहीं सुना होगा, क्योंकि ये प्रकृति का सरल नियम है कि जो भी वस्तु जब भी गिरती है वो नीचे ही गिरती है। इसी तरह पैसे के भी नियम होते हैं जिन्हें आप अच्छे से जान लेते हो और अपनी ज़िंदगी में उतार भी लेते हो। ये पक्का श्योर है कि आप भी आने वाले समय में पक्का अमीर हो सकते हो और अपना बैंक बैलेंस भी बढ़ा सकते हो। The richest man of Babylon के नियम आज भी इतने ही इफेक्टिव और कारगर हैं जितने पुराने समय में हुआ करते थे। इस बुक से काफ़ी लोगों को फ़ायदा हुआ है। इस बुक को पढ़ने के बाद और इस बुक के नियमों को सही मायने में अपनी ज़िंदगी में उतारने के बाद आप भी अपनी लाइफ में कुछ समय बाद बहुत बड़ा फाइनेंशियल चेंज देख सकेंगे। इस बुक में ऐसी बहुत सी चीज़ें बताई गई हैं जो आपको और कहीं नहीं मिल पाएंगी, जैसे आखिर पैसे को कैसे कमाएं और पैसों को अपने पास रखने का सही तरीका क्या होता है और अपने पैसों से पैसा कैसे बनाया जाता है। ये बुक इतनी इफेक्टिव है जो आपकी डेली लाइफ में आने वाली फाइनेंशियल प्रॉब्लम, डेट मैनेजमेंट और अपने बचाए हुए पैसों से पैसा कैसे कमाया जाता है, इन सब प्रॉब्लम्स को खूब अच्छे से सॉल्व करना सिखाती है। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपकी इस चैनल में फर्स्ट विजिट है तो इस वीडियो को अपने रिश्तेदारों तक भी पहुंचाएं, जिससे उनकी भी फाइनेंशियल ग्रोथ हो पाए। और हाँ, बेस्ट फाइनेंशियल जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे सारी फाइनेंशियल वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे समय से। तो चलिए शुरू करते हैं पहले लेसन से। The man who desired gold, Benazir Kobi, ये दोनों ही babylon के रहने वाले थे और ये दोनों भी गरीब ही थे। इनमें से बेनज़ीर बहुत बढ़िया रथ बनाने वाला था और बहुत मेहनती भी, और कोबी भी एक बहुत बढ़िया सिंगर था। ये दोनों अपने काम से जितना भी कमाते थे सारा खर्च हो जाता था और इन दोनों के पास कुछ नहीं बचता था। इन दोनों का मुश्किल से ही गुजारा हो पाता था। इन दोनों का पर्स हमेशा ही खाली रहता था और इन दोनों के ऊपर काफ़ी कर्जा भी रहता था। ये दोनों ही पैसों की प्रॉब्लम से काफ़ी परेशान भी रहते थे। तभी ये दोनों आपस में एक बार मिलते हैं और बात कर रहे होते हैं। तभी कोबी को अपने अरकत दोस्त की याद आ जाती है, जो कि babylon का सबसे धनी आदमियों में से एक होता है। अरकत भी बहुत समय पहले बेनज़ीर और कोबी जैसा बहुत गरीब था। उन तीनों ने ही एक साथ अपनी पढ़ाई खत्म की थी। उस समय अरकत भी बहुत ज़्यादा होशियार नहीं था और ना ही किसी काम में तेज और ना अक्लमंद। वो तीनों ही आपस में खेला और घुमा करते थे, लेकिन इन सब के बाद भी वो babylon का सबसे अमीर लोगों में शामिल हो गया। उसी समय कोबी और बेनज़ीर भी अपने गरीब दोस्तों के साथ अरकत के साथ मिलने प्लान बनाते हैं, जिससे वो भी अमीर बनने का सीक्रेट जान पाएँ और अपनी किस्मत बदल पाएँ। अब बढ़ते हैं दूसरे लेसन की ओर, the richest man in the Babylon.
अलकत babylon का सबसे अमीर आदमी था। वह अपनी वेल्थ और काइंडनेस के कारण काफ़ी दूर तक फेमस भी था। वो अपनी वेल्थ गरीबों के साथ पूरी दिल के साथ दान करता था और बहुत ज़्यादा खर्च भी करता था। लेकिन इन सब के बावजूद भी अरकत की दौलत कभी भी कम नहीं होती थी, उल्टा और तेज़ी के साथ ग्रो होती जा रही थी। एक बार बेनज़ीर कोबी अलकत के आलिशान महल में आए। तब बेनज़ीर और कोबी ने अलकत से पूछा, जब तुम भी हमारी तरह गरीब थे तब तुमने ऐसा आखिर क्या किया जिससे तुम babylon के richest पर्सन बन गए? तब अरकत कहता है, अगर तुम लोगों को पैसे में दिक्कत आ रही है, इसका मतलब ये हुआ तुम अभी तक दौलत को इकट्ठा करने के सही नियमों को सही नियमों को सही से नहीं जानते हो या फिर इन नियमों का पालन नहीं करते हो। अरकत इसी बात पर अपनी स्टोरी बताना शुरू कर देता है।
चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं अरकत की अमीर बनने की स्टोरी में। मैंने अपनी शुरुआत बर्तन के काम से की और मैं काफ़ी डिटरमिन्ड भी था अपने काम में, लेकिन महीनों मेहनत करने के बाद भी अपनी कोई दौलत इकट्ठा नहीं कर पाया। एक दिन अपने काम के सिलसिले में एक मशहूर व्यापारी एल्केमिस्ट मेरे पास आए, जो कि उस समय के babylon के कई बड़े आदमियों में से एक थे। उसी समय काम के दौरान मैंने पूछा, एल्केमिस्ट, आप babylon के काफ़ी अमीर आदमी हो, क्या आप मेरे को भी ये सीक्रेट बता सकते हो कि मैं कैसे अमीर हो सकता हूँ? अगर आप मेरे को ये बताएंगे तो सारी रात मैं आपका काम करूँगा और सुबह तक आपका काम पूरा हो जाएगा। और जैसे ही साहूकार एल्केमिस्ट ने सुना तो वो तुरंत राजी हो गया। फिर क्या था, मैंने सारी रात जगकर उनका काम अच्छे से पूरा कर दिया और उन्होंने भी सुबह अपना वादा पूरा किया। फिर एल्केमिस्ट ने अरकत को दौलत कमाने का पहला सिद्धांत बताया, जो कि इस प्रकार है। पहला सबक, एल्केमिस्ट ने कहा, तुम जितना कमाते हो उसका दस परसेंट अपने पास ही रखोगे। मैंने पूछा, लेकिन मैं जितना कमाता हूँ उससे मैं पूरा का पूरा अपने पास ही रखता हूँ। तभी एल्केमिस्ट कहते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? तुम babylon में रहकर खाने के पैसे नहीं देते? क्या तुम कपड़े खरीदने के बाद उसके पैसे नहीं देते? क्या तुम babylon में बिना पैसे खर्च किए जिंदा रह सकते हो? तुम्हारी पिछले महीने या पिछले साल की कमाई कहाँ है? तुम बाकी सबको तो पैसे देते हो लेकिन अपने आप को नहीं। तुम अपने को छोड़कर बाकी सबके लिए मेहनत करते हो और उनके लिए कमाते हो। तब उन्होंने अरकत को समझाते हुए कहा, देखो भाई, तुम जो भी सोने की इनकम बचाते हो उस इनकम को तुम इन्वेस्ट करके अपने लिए और धन कमवा सकते हो, और जैसे ही वो धन तुम्हें रिटर्न दे तब तुम उससे भी और धन कमवा सकते हो। तुम्हें इस बात की चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है कि तुम कितना धन इन्वेस्ट कर रहे हो। तुम्हें इस बात की चिंता नहीं करनी है कि उससे कितना रिटर्न आ रहा है, कम या ज़्यादा। तुम्हें बिना चिंता करे सिर्फ अपनी इनकम का दस परसेंट ही इन्वेस्ट करना होगा। अब आते हैं इस कहानी की समरी में। इस कहानी का पहला सबक तो यह है, अगर तुम सही में दौलतमंद बनना चाहते हो तब तुम्हें अपनी saving को इन्वेस्ट करना चाहिए, ताकि तुम्हारी saving और इसके रिटर्न तुम्हारे लिए धन कमाएं और तुम्हें तुम्हारी मनचाही दौलत दे सके, चाहे तुम्हारी इनकम कितनी ही कम क्यों ना हो। तुम्हें अपनी इनकम का 10 परसेंट से कम नहीं बचाना है। जैसे ही तुम्हें पैसे मिल जाएं तुम 10 परसेंट investing के लिए अलग कर दो, उसके बाद तुम बचे हुए पैसों से अपना खर्च चलाओ। दूसरा सबक, एक साल बाद एल्केमिस्ट अरकत से दोबारा मिलने आए। उन्होंने पूछा, अरकत तुमने कितना कमाया, क्या इनकम का 10 परसेंट सही में तुमने बचाया? और मैंने भी बड़े प्राउड से बताया, हाँ मैं अपनी इनकम का 10 परसेंट बचाया, इसे ईंट बनाने वाले को एक अजमेर को दे दिया और वह ईंट वाला अजमेर दूर देश से रेयर जेमस्टोन खरीद कर लाएगा और वापस आने पर उन जेमस्टोन को
ज़्यादा कीमत पर बेचकर हम ज़्यादा मुनाफा कमाएंगे। ये सुनने के बाद एल्केमिस्ट गुस्से में लाल होकर बोला, तुमने जेमस्टोन के बारे में एक ईंट बनाने वाले पर क्यों भरोसा किया? क्या कभी जूते सिलने वाले से खाने बनाने की रेसिपी पूछी जाती है? लो तुम्हारी पूरी रकम ही डूब गई इस बार। अब तुम फिर से एक कोशिश करो। अगर तुम्हें जेमस्टोन के बारे में एडवाइस चाहिए होगी तो ज्वेलरी वाले के पास ही जाओगे ना। अगर तुम्हें कपड़े की एडवाइस चाहिए होगी तो कपड़े बनाने वाले के पास ही जाओगे। दूसरा सबक, एडवाइस एक ऐसी चीज़ है जो लोग फ्री में तो देते हैं लेकिन इसे लेकर सतर्क रहने की ज़रूरत है। तुमको सिर्फ उनसे ही एडवाइस लेनी चाहिए जो व्यक्ति उस काम में स्किलफुल हो और उस काम को बढ़िया तरीके से करता हो। जो व्यक्ति अपनी सेविंग के बारे में गलत और अनएक्सपीरियंस लोगों से एडवाइस लेता है वो अपनी सेविंग उन लोगों के कारण गंवा देता है। इतना कहकर एल्केमिस्ट वहाँ से चले जाते हैं। अब आते हैं तीसरे सबक में। एक साल बाद एल्केमिस्ट फिर से वापस आते हैं। हमारी इससे पहली मुलाकात के बाद तुमने कितनी तरक्की की ये बताओ पहले मुझे। तो अरकद ने उन्हें बताया, मैंने अपनी इनकम का 10 परसेंट सेव करके उन पैसों को ब्रासलेट बनाने वाले को दे दिया ताकि वे उन पैसों का ब्रास खरीद सके और हर पाँच मंथ के बाद मुझे ब्याज देता है, यानी कि इंटरेस्ट देता है। एल्केमिस्ट ये सुनकर बहुत खुश हो जाते हैं और कहते हैं कि तुमने इस बार बहुत अच्छा काम किया है, और खुश होते हुए बोलते हैं कि लेकिन तुम उन पैसों का करते क्या हो, यानी जो इंटरेस्ट मिलता है उसका क्या करते हो। फिर उसने कहा, मैं इससे अच्छी अच्छी चीज़ें खरीदता हूँ और खूब जश्न मनाता हूँ। ये बात सुनकर एल्केमिस्ट हंसते हुए कहते हैं, तुम अपनी सेविंग के रिटर्न को खर्च कर रहे हो, लेकिन ऐसे में तुम उस रिटर्न से और ज़्यादा धन कैसे कमा पाओगे और तुम उस धन से और भी ज़्यादा धन कैसे कमा पाओगे। अब सीक्रेट सुनो, तुम्हें अपने रिटर्न से धन की खूब सारी सेना बनानी है, उसके बाद तुम काफ़ी बेहतरीन जश्न बना सकते हो आसानी से। अब बढ़ते हैं तीसरे सबक की ओर। अपने investing से मिलने वाले इंटरेस्ट को यानी इनकम को खर्च नहीं करना है, उसे दोबारा इन्वेस्ट और री इन्वेस्ट करना है, जिससे वो आपके लिए और ज़्यादा कमा सकें। कुछ सालों तक ये करना ही होगा। ऐसा करने से तुम्हारे पास धन की एक सेना तैयार हो जाएगी। दो साल बाद एल्केमिस्ट फिर से अरकत से मिलने आए। उन्होंने अरकत से पूछा, क्या तुम्हें मनचाही दौलत मिल गई? तो मैंने कहा, उतनी तो नहीं हो पाई, हाँ लेकिन मैंने कुछ संपत्ति तो ज़रूर जोड़ ली है जो अब मेरे लिए इंटरेस्ट कमाती है। अरकत कहता है कि मैं अमीर बना क्योंकि मेरे अंदर अमीर बनने का डिज़ायर और डिटर्मिनेशन था। मैं जो भी काम करता हूँ उसे ख़त्म ही करता हूँ, चाहे वो काम कितना ही छोटा या बड़ा क्यों ना हो। अरकत ने अपने गरीब दोस्तों बेनज़ीर कोबी के साथ उनके दोस्तों को भी यही कदम उठाने की एडवाइस दी। पहली, अपनी इनकम का टेन परसेंट सेव करें और सेविंग टेन परसेंट से कम नहीं होनी चाहिए। दूसरी, अपनी बचत या सेविंग का इन्वेस्ट ज़रूर करें। जल्दी अमीर बनने के चक्कर में शॉर्टकट और फ्रॉड के चक्कर में ना पड़ें। तीसरा, इंश्योरेंस करवाएँ ताकि अगर आपको कुछ होता है तो आपके बाद आपकी फैमिली सेव रहे। चौथा, उन्हीं लोगों से एडवाइस लें जो उस फील्ड पे नॉलेज या एक्सपीरियंस रखते हों। पांचवा, अपनी कैपेसिटी के अनुसार ही मेहनत और सेविंग को करें, उससे ज़्यादा नहीं। हद से ज़्यादा कंजूस ना बने। जब तक आप इस दुनिया में हैं तब तक आप अपनी लाइफ को एंजॉय ज़रूर करें। अब आते हैं लेसन नंबर थ्री में, seven cures for a lean purse. प्यारे दोस्तों, babylon एक काफ़ी वेल्दी शहर था। इसका मुख्य कारण यहाँ के रहने वाले लोग थे जो बहुत समझदार थे और इन्होंने भी अमीर बनने के सीक्रेट सीख लिए थे। वो सब काफ़ी बढ़िया और बेहतरीन ज़िंदगी जीते थे। एक बार वहाँ के सम्राट ऑर्गन को पता चला कि जो लोग अमीर हैं उनको तो अमीर बनने के सीक्रेट पता है, लेकिन उन लोगों लेकिन उन लोगों का क्या जो अमीर नहीं बन पाए, क्योंकि उन लोगों को तो अमीर बनने के सीक्रेट पता ही नहीं थे। ये सोचकर उन्होंने babylon के सबसे रईस आदमी को इनविटेशन दिया और अमीर आदमी को वह सीक्रेट बाकी नागरिकों को सिखाने के लिए बोला। इस बात पर अरकद ने खुशी-खुशी उन्हें हाँ कह दी। फिर एक बड़े से हॉल में काफ़ी सारे नागरिकों को बुलाया गया। उसके बाद अरकद ने अपनी अरकद ने अपनी स्टोरी बताना स्टार्ट किया कि मेरे पास दौलत कमाने के बर्निंग डिज़ायर के अलावा और कुछ भी ना था। आज मैं आपको लीन पर्स यानी कि पतले से खाली पर्स के बारे में बताऊंगा। अगर आप सही में अमीर बनना चाहते हैं तो इन सातों इलाजों को अच्छे से पालन करिए। पहला इलाज, अपने पर्स को मोटा करना शुरू करें। अब आप कहेंगे भाई ये कैसे? आप जो भी काम करते हैं, चाहे जितना भी कमाते हैं, आपको अपनी कमाई से सिर्फ 90% ही खर्च करना है। आपको अपनी हर इनकम से टेन परसेंट की सेविंग करके उसे इन्वेस्टमेंट में लगाना है। इस 10% को आप बिल्कुल भी खर्च नहीं कर सकते। आपके टोटल जितने भी खर्चे हैं उनको 90% से ही पूरा करना। शुरुआत में तो आपको काफ़ी दिक्कत आएंगी। इसी 10% को इन्वेस्ट करके आप आगे चलकर काफ़ी प्रॉपर्टी, गोल्ड आदि कुछ भी खरीद सकते हो। दूसरा इलाज, अपने खर्चों को कंट्रोल में लाएं। तभी हॉल में बैठा एक आदमी बोलता है, अगर हमारा खर्चा पहले से ही मुश्किल से चल रहा है तो 10% कैसे बचाएं, आप ही बताओ। तब अरकद कहता है कि हर इंसान की की इनकम अलग-अलग होती है, खर्चे और ज़रूरतें भी अलग-अलग होती हैं, फिर भी उन सबको ही पैसों की ज़रूरतें अधिक क्यों होती हैं? सच तो ये है, जैसे जैसे हमारी इनकम बढ़ना स्टार्ट हो जाती है वैसे वैसे हमारे खर्चे बढ़ना भी शुरू हो जाते हैं। हम कभी भी अपनी ज़रूरतों और इच्छाओं में अंतर नहीं समझते हैं। कभी भी हमारी इच्छाएं अनलिमिटेड होती हैं जो कभी भी ख़त्म नहीं होती हैं, लेकिन हमारी उन इच्छाओं को पूरा करने की ताकत एक लिमिट तक ही होती है। इसलिए दोस्तों, पहले हमें अपनी ज़रूरतों पर ही खर्चा करना चाहिए।
अगर पैसे बचे हैं तो 90 परसेंट इनकम से फिर हमें अपनी इच्छाओं में खर्चा करना चाहिए। अब आते हैं तीसरे इलाज में, multiply your income sources. Wealth कभी भी आपके सेविंग से नहीं बढ़ती है, ये आपकी investing से बढ़ती है। अपने नए नए investing क्लासेस के बारे में जानिए और सीखिए और आप उन और आप उन जगहों में अपने पैसों को समझदारी से इन्वेस्ट करें जहां आपको पता है उस जगह रिस्क लो है और प्रॉफिट ज़्यादा। जैसे उस समय लोग तो किसी काम में पैसा लगाते थे, जैसे अरकद ने ब्रास शील्ड के बिजनेस में पैसे लगाकर पैसे कमाया, उसी तरह आजकल के समय में लोग स्टॉक मार्केट, म्यूचुअल फंड्स या किसी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी में अपने पैसे लॉन्ग टर्म में लगाकर अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, जो कि आप लॉन्ग टर्म के लिए करते हो, जैसे फाइव ईयर से ऊपर तक, तब आप भी अपना रिस्क कम कर पाओगे और आप ज़्यादा प्रॉफिट कमा पाओगे। स्टॉक मार्केट के बारे में उनकी बारे में जानने के लिए प्लेलिस्ट को चेक करना ना भूलें, जिसमें शुरुआत से समझाया गया है, और चैनल को और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिसमें कोई भी ज़रूरी फाइनेंशियल वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। फोर्थ स्टेप आता है protect your hard earned money. आपको अपने कैपिटल को ठीक ढंग से प्रोटेक्ट करना आना चाहिए। आपको कभी जल्दी पैसे कमाने के चक्कर में या शॉर्टकट्स में या जल्दी अमीर बनाने वाली पॉन्जी स्कीम्स में जाल में नहीं फंसना चाहिए। ज़्यादातर लोग जल्दी पैसे कमाने के चक्कर में अपनी प्रिंसिपल अमाउंट को भी खो देते हैं। वो पैसे जिसे उन्होंने किसी सेफ जगह इन्वेस्ट किया होता तो वो भी अच्छा खासा धन कमा सकते थे। इसलिए प्यारे दोस्तों, कहीं भी पैसा लगाने से पहले उसके रिस्क को सही से समझ लें या उस फील्ड में एक्सपीरियंस लोगों से ही सलाह लें, जिससे कि आपका प्रिंसिपल अमाउंट डूबे ना और आपका पैसा सेफ रहे। फिफ्थ हेल्दी स्टेप आता है make your house a great investment. अपने घर का मालिक बने। प्यारे दोस्तों, अपने इनकम का 10% और अधिक धन कमाने के लिए investing करते रहें। इसी तरह आप बचे हुए 90% से भी कुछ पैसे बचा सकें तो उसे घर खरीदने के लिए investing करते रहें। आपको सबसे ज़्यादा खुशी खुद के घर में रहने से ही मिलेगी। सिक्स हेल्दी स्टेप आता है इंश्योर योर फ्यूचर इनकम। प्यारे दोस्तों, हर इंसान कभी ना कभी बुढ़ापे की स्टेज में आता है, चाहे वो अमीर हो या गरीब। इसलिए हर इंसान को अपने पास उतना धन तो ज़रूर रखना चाहिए, अगर अचानक से उसे कुछ हो जाए या वो इंसान कभी इस दुनिया में ना भी रहे तो उसकी फैमिली में किसी भी चीज़ की दिक्कत ना हो और उसकी फैमिली सेफ रहे। इसके लिए आप अपने और फैमिली लिए इंश्योरेंस भी करा सकते हैं। Seventh healthy step, increase your earning potential. इसके लिए आप अपने प्रोफेशन या काम के बारे में ज़्यादा लर्निंग हैबिट्स बनाकर या फिर स्किलफुल बनकर अपनी इनकम को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। और इसके अलावा आपको अपने इनकम के नए नए जरिए ढूंढना और बनाते रहना चाहिए। तो प्यारे दोस्तों, ये थे कुछ ज़रूरी बातें the richest man in Babylon से। अगर आपके अंदर अमीर बनने का बर्निंग डिज़ायर है तो एक बार इस बुक को ज़रूर पढ़ें, जिसका लिंक नीचे दिया गया है। प्यारे दोस्तों, आप लोगों की फाइनेंशियल नॉलेज बढ़ाने के लिए टेलीग्राम ग्रुप बनाया गया है, जिसका लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। तो उस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आपको आने वाली वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए तो नीचे कमेंट करना ना भूलें। इसी तरह की बेहतरीन फाइनेंशियल नॉलेज और financial freedom से जुड़ी वीडियोस आप लोगों के लिए आती रहेंगी। तो जुड़े रहिए money ग्रेडियंट से, जहां आपको मिलती है best financial knowledge with stock and trading.
तब तक के लिए bye, see you then, love you all. और हाँ, वीडियो अच्छी लगी तो डेफिनेटली अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें।